इसके उपर कोई वो नहीं किया मैंने एक टीवी की मेना खाल दुनिया निउस था कि पता है कि शेख रिशीद के उपर जान लेवा हमला हुआ जैसे कि आप लोगों को पता है कि इस वोगत पाकिस्तान में टील पी ने पड़े चलांगे बांदरों ने चलांगे मारी में मुल्क को जलाया हुआ एक ट्रक की बती के पीछे पाकिस्तान की एवाम को लगाया गया और अब वो इनको मज़ा चिखा रहे हैं तो ये पिछले पूरा हफता होता रहा है फिर अब उसका अपडेट यही है कि इन्होंने ज़रा हाथ हूँ जोड़ ज़ाड़ के थोड़ी स को तीन दिन पहले तो अब उसके उपर जो पीपल पार्टी है जो कि सेकुलर पार्टी का दावाब करती है होने का ओर ननरों ने कहाए कि भाई ये तो आपका इशू है इसमें करारदाद असेंब्ली में इस बात को लाने की काई जरू है तो क्योंकि एग्जेक्टिव है ज तो वो भाग गए क्योंकि वो भी फास जाना था उन्होंने अगर वो कह देते कि हाँ भी निकाल दो अगर वोट देते कि निकाल दो तो फिर फास जाएंगे दुनिया उनको छितर मारेगी कि ये कैसे भी तुम कैसे सैकुलर हो नहीं डालेंगे और उसके अगेंस्ट डालेंग फूट पढ़ चुकी भी है, इनकी पार्टियों के अंदर भी कुछ जो लबैकिये और जहादिये, तो हर पार्टी में घुसे में है, इन्होंने उनको घुसाया, वो एक वो अली मीर है, कि क्या नाम है, उसका अगर ये, अगर ये, तो उसका अली मुहम्मद ने अपना टीवी के शो होता न, वो दूरूस से शुरू कर देता है, ड्रामे बाजी, तो बेहराल ये जब लबैक का इशू हो रहा था, तो उन्होंने का भी अब क्या करें हम, अगर ये इन्होंने ताजदारे, खत्मे, नबुवत, नामुसे, रिसालत के लिए नहीं खड़े हुए, तो मैंने पीटियाइ छोड़े दे, काफी छोटे लेवल के लोगों ने छोड़ी भी एड़ पीटियाइ, तो अंदर से फूट पड़ चुकी है, ये इमरान खान या जो नवा इसको डिले करेंगे, जितना डिले कर सकते हैं, कुछ लोगों का ख्याल है कि शायद ये करारदाद पास हो जाएगी, तो फिर इनको अंबैसेडर निकालना पड़ेगा, लेकिन फिर अगर ये नहीं डालेंगे, उसको ओनर नहीं करेंगे, रेजलूशन को, तो फिर लबैकी में जो आशकीन, रुसूल अला की महबबत में चलांगे मारें, जब इनके उपर इंटरनाशनल पबंदिया लगेंगी, इनके एक्सपोर्स नीचे जाएंगी, जब इनको और डॉलरों का फुकदान होगा, जब डॉलर कम हो जाएंगे, तब भी इनों नहीं चलांगे मार न हैं, ये पाकिस्तान की स्टैबलिश्मेंट है, जैसे मैंने आपको पता नहीं पहले अपनी इंग्लिश की वीडियो में मैंने ये कहा था कि जो उस्बैक हैं, ताजीक हैं, वो तो बड़े सخت जंगजू किसम के जहादियें, वो वो लोग हैं, जो अलकाइदा में सारी के सार थे ही वही लोग जहादिये, जो उधर से आते थे सेंट्रल एशिया से, तो वो क्यों नहीं, उन्होंने क्यों नहीं अपने शेहर जलाएं, उन्होंने क्यों नहीं मुझारे किये, क्योंकि उनकी इंडॉक्टरिनेशन इश्के महबत पे नहीं हुई, महबत आशकाने रिसू पूल नहीं है वो, यहां पर यह लड़ने वाले इतने नहीं है खैर, अफगानी है, पश्टून है, लेकिं पंजाबी इतने लड़ने लोडने वाले नहीं है, तो यह जलाओ घराओं पर आ जाते हैं, अपने अपने मुल्क को जलाने लाग जाते हैं, तो यह establishment ने इनके साथ बेवकूफी की, हाला कि एक हदीस है, इसलाम के पांच जो जुज हैं, पांच पिलर्स पिलर्स अव इसलाम हैं, सतून जो हैं, उसके अंदर कहीं पर भी यह शर्त नहीं है, जो सिक्स आर्टिकल्स अफेथ हैं, उसमें भी यह शर्त नहीं है, यह एक हदीस है, कि हज़रत यह भी जी भी बात है यानि मैं अपना मजभ इजात करूँ मैं सबसे पहली शर्त रखो मेरे से तुमने बहुत ज़्यादा प्यार करना मेरे से प्यार करो अपनी जान से भी ज़्यादा मिर्जा थाब एक वाकिया सुना रहे थे तो हज़र्द उमर ने सोचा होगा कि यार बेरी बड़ी जैजय होगी लेकिन उन्हें क्या पता था कि हज़र्द मुहमन नंबर वन किसम के नासिसिस्ट परसनेलिटी है उन्हें ने का ए नहीं महम्मद नहीं नहीं उमर तुम्हारा इमान तब तक कबूल नहीं होगा जब तक तुम मुझसे अपनी जान से भी जादा प्यार न करो और फिर उमर बिचारे ने का कि हां रसूल आला मैं आपसे ना अपनी जान से भी जादा प्यार करता हूँ बीवी बच्चे सबसे जादा फिर जाके रसूल आला के कलेजे में ठंड़क पड़ी उनकी जो नार्सिस्सिजम की जो पॉलिसी जो उनकी परसनेलिटी थी उनको तब जाके सुकून है हाँ ये मुझसे तो वहाँ पर ये वो वाली हदीश है अला कि इतनी भूंगी हरकत है ये जो स्टालिन था आपका ये किम जॉंग इन उन उल जितने भी इन किम जॉंग उन है ये जितने भी डिक्टेटर होते हैं फिदल कास्तोरों ने भी आपके माव ने भी इन लोगों ने सबसे पहले काम क्या किये इन लोगों ने इन लोगों ने religion को destroy किया जो भी religion था Soviet Union की example लेते हैं और North Korea की लेते हैं इन्होंने जो भी state का religion था उसको उठा के बाहर पिंका Jesus की तस्वीरें उतारी Stalin ने, हर घर में Jesus के photo उतारी गई और कहा कि उसकी जगा मेरी photo लगा Stalin ने अपनी photo लगाई इसको कहते है cult of personality यानि अपने आपको महवर बना देना, हर चीज मेरे गूमती है, वही रिसूल अला ने भी काम किया और ये आज से 1400 साल बाद जाहिल पागल के पुता है, अपने शैरों को जला रहे हैं, तो पहराल, यही अब करारताद में फज़े हैं कि अब ये क्या करें अब ये फास गए हैं तो फ्रांस का निकाल लेंगे वो वजीर आजम ने कौम से खताब किया और उस कौम से खताब में उन्हें ने का यार ये तो कल को फिर से कोई हॉलेंड में हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे हॉलेंड का भी निकाल देंगे अमरीका में हो गया, अमरीका का भी निकाल देंगे बरतानिया में हो गया, वो भी निकाल देंगे तो करेंगे गया तो बहराल इसके उपर जो सबसे आगे आगे था, वो था ये वैसे इसको कहते हैं स्वीट जस्टिस Cosmic Justice इसे कहते हैं कि जब फैजाबाद का धरना हो रहा था तब खान साहिब इनकी गोद में जाकर बैठागे रशीदा टैली साहब जो है हमारे शेख रशीद साहब Interior Minister वजीर दाखला ये जला दो मुल्क गिरा दो खत्म नभूत के उपर कोई नहीं होगा समझो था ड्रामे बाजियां क्योंके हकूमत नहीं था ड्रामे बाजियां एजिटेशन करनी थी और किस्मत का करना क्या हुआ कि अब वही वजीर दाखला था उसके अंदर Interior Minister के नीचे पुलिस तो ये इन्होंने बंदे मरवाए लबैकियों के बंदे मार के उनको बेजा कि आप जाएं उपर हज़त मौमद से जा के कप शप पी के बैठें उनके साथ बचियां शुचियां बहतर बचियां जो आपको मिलने नजुआए करें आप चलें उपर तो ये इस ने शेख रशीद ने मारे बंदे और उपर पहुचा दिये तो शेख रशीद साहेब इस वक्त उनकी उपर सबसे बड़ा टारगेट अमरान खान से बज़ादर शेख रशीद साहब है तो उनके उपर जान ले वा हमला हुआ और अब अंदर की तो नहीं खैर ये आर्जू काजमी ने ये खबर दी मुझे इसकी कोई confirmation नहीं है मैंने इसको ढूनने की verify करने की बड़ी कोशिश की एक दो लोगां से बात की उन्होंने भी कहा ये खबर सची है लेकि मैं उसको भी trust नहीं कर पा रहा क्योंके उनका जो रुजहान है ना वो एंटी establishment और एंटी इमरान खान है तो इसलिए वो इस खबर को वो एक बाइस आ जाता है तो उन्होंने इसको खबर को सची माली है बहराल खबर ये है ये मैं कहा रहा हूँ कि मुझे 100% नहीं पता है सची है के नहीं लेकिन खबर इस उकड अफवा है खबर गर्दिश का दिए कि शेख रशीद सहभ ने किस्मत करना आशकान रिसूल के लिए क्या हुआ आशकान रिसूलों ने दूसरे आशके रिसूलों के लिए धर्ती तंग कर दी है वाँ इतना तो काम अमरीका ने नहीं किया था जब उन्हों ने जब बुश ने कहा था कि वी विल स्मोक दम आउट यानि हम धुआ डाल के इनको बाट निकाल लेंगे जिन खारों में चुपे में तो धर्ती तंग हो रही है आशकाने रसूलों के लिए दूसरे आशकाने रसूलों से तो शेख रशीद सहाब ने सारे मसीही क्रिस्चन बॉडिगार्ड रख ली है कहीं कोई मुम्ताज कादरी ना निकलाए बीच में से है मुम्तास कादरी के डर से और मैं वो जो दुनिया पे या पतानी कौन से बोल टीवी पे जहां पे भी खबर चली थी उन्होंने लिखावा था उसके नीचे मैं कॉमेंट्स पाड़ा रहा थे क्योंकि अव्विसी इन्होंने इतना बड़ा जिन खड़ा कर दिया ये तो ना इमरान खान की सुन रहे जब इतना बड़ा भव बिल्ला इन्होंने बीच में ढाल दिया रसूल से इश्क का नारा तो इससे कौन लडएगा ये बिचारे मैं इनकी बेबसी पे हंसरा था अफसोस हो रहा था मुझे इनकी बेबसी पे और हंसी भी आ रही थी और खुशी भी हो रही थी थोड़ी सी के बिचारे बात करते हैं पहले जुमला अपना डरे वे डरे वे सहमे वे शुरू कहां से करते हैं अपना जुमला रसूल अल्ला की खातिर हम कट मरने के लिए त्यार है रसूल अल्ला हमारी आँख कता रहा है किसी को हर गिस बरदाश्ट नहीं करेंगे वग्यरा वग्यरा खात्म नभीन हमारे आखरी नभी प्यारे आका वग्यरा वग्यरा पाद हैं गहनटा गाना गाते हैं, रिसुल आला की शाहन में फिर जाके कहते हैं, लेकिन, एंड में जाके लेकिन, जो इन्होंने point देना होता है, क्योंकि इन्होंने ऐसा खड़ा कर दिया, महाल बना दिया कि जो सीधी बात है, बचारे सीधे तरीके से कर ही नहीं सकते डरे वे, सहमे वे, कि खातम नभीन का, खातम इधर उधर हो गया तो छितर पढ़ेंगे तो end में जाके कहते हैं, लेकिन यार ये कोई अच्छी बात नहीं, और हाला के मौलवी जो हैं, बिल्कुल सही कह रहे है भई आपने अगर कहा है कि रिसूल अला सबसे उपर है, इसलाम और रिसूल अला सबसे उपर है फिर उसके बाद पाकिस्तान है, उसके बाद फिर आपकी बाकी चीज़े हैं, तो जाहिरी बात है, रिसूल अला के लिए फिर कट मरो जाके, मौलवी ओना थोड़ी बहुती जानों के कुर्बानिया दी भी हैं तो वो अपनी जगा पर ठीक है ये जो ड्रामे बाजी करते हैं हमारे जो सियासत आने के रिसूल अला के लिए, हम कट मरने के लिए त्यार हैं, लेकिन फ्रांस के अंबैसिडर को नहीं निकाल सकते हैं है, ये ये कैसी ड्रामे बाजी है, फ्रांस का अंबैसिडर निकालना कट मरने से थोड़ी कम बात है अगर लॉजिकली देखा जाए इसमें क्या गलत बाता है वैसे तो हमें पता कि बेवकूफी है अव्यसली बेवकूफी है एक बंदा चोधान से साल पहले मर गया उसके लिए आप दिन में हजारों दरूद काते हैं फिर भी वो बास नहीं आता कि नहीं मेरे उसे प्यार करूँ जैसे वो एक नकाम आशिक नहीं होता लड़की के आगे कहता है मुझे तुमसे प्यार हो गया मुझसे प्यार करूँ मुझसे प्यार करो प्यार तो ये ड्रामे बास इन लोगा ने बेवकूफर ने लगाई भी अब इनके गले का फंदा बन गया और शेख दुशी साहब बिचारे अफवाख के मताबिक उनकी जान को खतरा है और उन्होंने क्रिस्चन बाडी गार्ड रखे में दसो यार ऐ हाले नवा अच्छा वो कहने जान लेवा हमला नहीं हुआ हाँ बलके मेरे खल जान लेवा हमला नहीं हुआ उन्होंने जो खबर में उन्होंने ये बताया था कि एक बंदा बंदूग लेके गया कि जानलेवा हमला नहीं हो लेकिन एक बंदा उनके पास गया बंदूग लेके वो भी अकल से पैदल जाहरी बाद आशके रिसूल है अकल से पैदल ही होगा तो बंदूग लेके क्या बड़े मज़ेश रो मैंने फ़लाने को मारना है किजी को है तो पुलिस ने चेक कर लिया उसकी तलाशी ले ली तो वो उसकी फिर उसको जेरे हरासत उन्होंने अरेस्ट कर लिया उसे मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे पेपैल या पेट्रियोन पर जूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पंचा सकूँ